साथियों सामसदों के लिए पिछले साल नौर्थ एवेन्यू के घर बनकर तयार हुए थे और आज बीडी रोड पर वी ये तीन टावर आवंटन के लिए तयार है मेरी कामना है कि गंगा, यमुना और सरस्वती इन तीन टावरों का संगम इसमें रहने वाले जन प्रतिनिद्यों को हमेशा स्वस्थ रखे कारियरत रखे और संतोशी बनाए इन फ्लैट में हर वो सुविधा दी गई है जो सांसदों को अपने दाईत्व के निर्वहन में मदद करेगी सांसद भवन के नदिक होने की वज़ा से भी इसमें रहने वाले सांसदों को बहुत आसानी होगी साथियों दिल्ली में सांसदों के लिए भवनों की दिक्कत बरसों से रही है और जैसे अभी बिर्ला जी बता रहे थे, लंबे अर्षे तक सांसदों को हटल में रहना पड़ता है, इसके कारण आर्थिक बोज भी बहुत आता है, उनको भी अच्छा नहीं लगता है, लेकिन अब मजबूरन करना पड़ता था, लेकिन इस समस्या को दूर करने के लिए गंबीरता से प्रयास, 2014 के बाद विशेस रुप से शुरू हुए, बसकों से चली आ रही समस्याएं, तालने से नहीं, उनका समाधान खोजने से समाप्त होती है, सिर्फ सांसदों के निवास ही नहीं, बल्कि यहां दिल्ली में ऐसे अनेकों प्रोजेक्ट्स थे, जो कई कई बरसों से अधूरे थे, लटके पड़े थे, कई इमारतों का निर्मान इस सरकार के दोरानी शुरू हुआ, और ताय समय में, और ताय समय से पहले, समाप्त भी हुआ, जब अटली वारी वाजपाई जी की सरकार थी, तो अटली जी के समय, जिस अमबेड कर नेशनल मेमोरियल की चर्चा शुरू हुई थी, उसका निर्मान कितने साल लग गए, इस सरकार बनने के बाद ही इसका काम हुआ, 23 वर्सों के लंबे इंतजार के बाद, डॉक्टर अमबेड कर इंटरनेशनल सेंटर का निर्मान इसी सरकार में हुआ, सेंटरल इनफर्मेशन कमिशन की नई बिल्डिंग का निर्मान इसी सरकार में हुआ, देश में बसकों से बॉर्मेमोरियल की बात हो रही थी, हमारे देश के वीर जबान, लंबे अर्से से इसकी आशा कर रहे थे, मांग कर रहे थे, देश के वीर सहुईदों के स्मूर्ति में, इंडिया गेट के पास बॉर्मेमोरियल का निर्मान भी, उसे करने का भी सवभाग्य हमारी सरकार को मिला, हमारे देश में हजारों पुलिस कर्वियों ने कानून व्यवस्ता बनाए रखने के लिए, अपना जीवन दिया है, हजारों पुलिस के जवान शहीद हुए हैं, उनकी याद में भी, नेशनल पुलिस मेमोरियल का निर्मान भी, इसी सरकार कर द्वारा हुआ, आज सांसोतों के लिए, नए आवासों का लोकारपण, ये लोकारपण भी, इसी स्रंखला में एक जरूरी और एहम कदम है, मुझे खुशी हैं कि हमारे सांसदों का एक लंबा इंतजार अब खत्म हो रहा है, इन फ्लैट्स के निर्मान में परियावरन का ध्यान रखा है, एनर्जी कज्यर्वशन के उपाए हो, सोलर प्लांट हो, सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट हो, ग्रीन बिल्लिंग के ये कंसेप्ट इन भवनों को और आधुरिक बनाते हैं,